स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम करेंगे कक्षा 11 में विषय हिंदी अनिवार्य का Grahkarya जो कि 13 सितंबर 2021 का है। अध्याय है अवतार सिंह पाश भाग एक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कवि का जन्म कब और कहाँ हुआ था? कवि का जन्म सन 1950 में तलवंडी सलेम गांव, जिला जालंधर, पंजाब में हुआ था। प्रश्न नंबर दो है, कवि ने मेहनत की लूट के बारे में क्या कहा? कवि ने मेहनत की लूट का तात्पर्य श्रमिक का शोषण होना बताया। जब श्रमिक को उसके श्रम का उचित मूल्य नहीं मिलता है तो उसको मेहनत की लूट कहते हैं। लेकिन कवि ने इससे सबसे खतरनाक नहीं मानते हुए कहा कि इससे अधिक खतरनाक अन्य बातें भी हो सकती हैं। प्रश्न नंबर तीन है, कवि द्वारा वर्णित मृदा शांति से क्या तात्पर्य है? कवि द्वारा वर्णित मृदा शांति से तात्पर्य है शमशान जैसी शांति, निष्क्रिय जीवन। कवि का मानना है कि मनुष्य के जीवन में सबसे अधिक खतरनाक होता है कि वह शमशान जैसी शांति से भर जाए, यानी कि शोषण के प्रति प्रतिकार की भावना ही मर जाए और वह मुर्दे की तरह पड़ा रहे। प्रश्न नंबर चार है, कवि ने चांद को खतरनाक क्यों बताया है? कवि कहते हैं कि समाज में आए दिन नृशंस हत्याकांड होते रहते हैं और घर आंगन वीरान हो जाते हैं और वहाँ चांद की चांदनी रोजाना फैलती है, लेकिन वह चांदनी संवेदनहीन व्यक्तियों की आंखों में मिर्ची की तरह नहीं चुभती है। यहाँ चांद को ऐसे नेताओं का प्रतीक माना गया है कि अत्याचार अन्याय की स्थिति को देखकर विरोध करने की बजाय शांतिदायक बातें करके वातावरण को शांत करने के सहयोग देते हैं एवं पीड़ित जन के मन में संघर्ष और न्याय के रास्ते पर चलने की प्रेरणा नहीं जगाते। इसलिए कवि ने चांद को जैसी स्थिति को सबसे खतरनाक बताया है। अंतिम प्रश्न है प्रश्न नंबर पाँच, अंधेपन की भाप में कौन सा अलंकार है? अंधेपन की भाप में रूपक अलंकार है। तो बच्चों ये था हमारा कक्षा ग्यारह का हिंदी अनिवार्य का Grahkarya. जुड़े रहे चैनल के साथ। धन्यवाद।